दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं 50 क्रॉस 50 एक Form House की। जैसा कि आप देख रहे हैं, ये आप इसे घर भी बोल सकते हैं या Form House भी बोल सकते हैं, अगर आपके पास जगह पर्याप्त है। अगर बात करें फील्ड की, खेत है अगर आपके पास, तो आप बेहतरीन सब मॉडल बनवा सकते हैं। यहाँ पर जो मकान डिज़ाइन किया है वो अप्रॉक्स मैंने यहाँ पर जो है 40 बाई 30 फीट में अप्रॉक्स बना हुआ है, लेकिन जो ओवरऑल एरिया आपका विद बाउंड्री देख रहे हैं वो 50 क्रॉस 50 है। इसमें वेंटिलेशन के लिहाज से मैंने चारों तरफ पाँच पाँच फीट की जगह अप्रॉक्स में छोड़ रखी है तीनों तरफ, तो लगभग 10 फीट तो आपका ये कम हो जाता है। इसके बाद रेलिंग वगैरह बनाए साइड से। और आगे की बात करें तो ये मैंने एक मेन डोर बनाया है, गेट, जिससे आप पार्किंग कर पाएंगे और साथ साथ यहाँ से अपना मैंने स्लोप दिया है, इससे अपनी Car Parkaing वगैरह ऊपर ले जाएंगे। आगे की अगर हम बात करें जो आपका एरिया छूटा है, काफ़ी सारा एरिया है, लगभग 12 से 13 फीट का एरिया ओवरऑल छूट जाता है। फ्रंट एलिवेशन की बात करें तो आपको ऐसा देखने को मिलेगा, चारों तरफ रेलिंग है और उसमें मैंने ग्रिल इस्तेमाल की है। आप लोहे की बनवा सकते हैं या स्टील की बनवा सकते हैं, आप पे डिपेंड करता है। और ये चारों तरफ पिलर बनाए हैं, उसके ऊपर मैंने लाइटिंग सिस्टम रख दिया है, जिससे आपके घर को और डेकोरेशन मिलता है और एक मॉडर्न डिज़ाइन मिलता है। तो फ्रंट एलिवेशन की बात करें अगर हम, तो आपको ओवरऑल ये मिलेगा 50 क्रॉस 50 में मकान है, जिसमें कि जो कंस्ट्रक्शन एरिया है अप्रॉक्स 40 क्रॉस 30 फीट में और बाद बाकी आपका बाउंड्री और रेलिंग से ढका हुआ है। तो फ्रंट एलिवेशन की बात करें तो ये है, और अगर टॉप व्यू की बात करें तो आप ऐसा देख पाएंगे, साइड से मैंने विंडो वगैरह दिया है जिससे प्रॉपर वेंटिलेशन होता रहे घर का। और इधर से भी विंडो आपको मिलता है, पीछे भी विंडो मिलता है, जहाँ जहाँ बेडरूम है उन सभी में मैंने विंडो को क्रिएट किया है। अब अगर हम इसके कॉस्ट की बात करें तो वो भी बताएंगे कॉस्ट कितना लगेगा। और साथ साथ अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया Small House Plan को, तो ज़रूर कर लें, वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दिया करें। सबसे पहले इसके अगर हम ग्राउंड फ्लोर की बात करें तो ग्राउंड फ्लोर पर मैं इसे ले चलूँगा, तो ये इसका ग्राउंड फ्लोर है ओवरऑल जो मैंने क्रिएट किया है। ग्राउंड फ्लोर में आपको जो पिलर दिख रहे होंगे एक्स्ट्रा है, ये विंडो भी एक्स्ट्रा है, क्योंकि ये मैंने ग्राउंड फ्लोर से भी फर्स्ट फ्लोर के एक साथ क्रिएट किया है, इसलिए अप्रॉक्स 20 फीट का ऑलरेडी मैंने पिलर क्रिएट कर दिया है। तो ये इसका ग्राउंड फ्लोर है जो आप देख पा रहा हूँ, चारों तरफ रेलिंग वगैरह। और जैसा आप एंट्री करते हैं, मेन डोर आपका ये है, यहाँ से एंट्री करते हैं तो अब आपका मेन घर जो है डिज़ाइन आपका यहाँ से स्टार्ट होता है। मेन डोर आपका ये है, दो पिलर हैं जो मैंने जिसमें छज्जा है रेलिंग के आपका टिका हुआ है ये पूरा पिलर्स पे। और ये मेन डोर है, ये साइड में दो विंडो है, क्योंकि लेफ्ट हैंड और राइट हैंड दोनों तरफ मैंने फ्रंट में बेडरूम क्रिएट किया है। इस बेडरूम का जो डिज़ाइन है थोड़ा इस कॉर्नर पर कर्व्ड शेप मैंने दिया है, कर्व, जिससे आपके लुक और थोड़ा चेंज हो जाए। तो मेन डोर से जैसे आप एंट्री करते हैं, ग्लास का डोर है, तो आप एक बड़े से हॉल या गैलरी टाइप बारह, बारह फीट चौड़ा अप्रॉक्स में एंट्री करते हैं। सबसे पहले लेफ्ट हैंड की बात करें या राइट हैंड की बात करें, दोनों कॉर्नर पर फ्रंट में आपका दो बेडरूम देखने को मिल जाता है। इस राइट हैंड कॉर्नर पर पीछे वाले कॉर्नर पर एक बड़ा सा बेडरूम जो लगभग बारह बाई पंद्रह फीट का एक बड़ा सा ड्राइंग रूम बन जाता है और गेस्ट रूम आपका आगे है। लेफ्ट हैंड साइड में आपका एक गेस्ट रूम और आगे है या बेडरूम इसे बोल सकते हैं। इसका ये आपका किचन एरिया है ओवरऑल जो गैलरी से एंट्री करेगा।
और यहाँ से आपकी स्टेयर्स गई हुई है और स्टेयर्स के जस्ट साइड जो तीन फीट जगह बचेगी उससे आपका ये जो एरिया दिख रहा है लंबा लंबा, ये आपका लेट एंड बाथ कंबाइंड आप यहाँ क्रिएट कर सकते हैं। ओवरऑल ये लगभग की बात करें तो पंद्रह से अठारह फीट एरिया है लंबा फीट, तो इसमें आपका लेट एंड बाथ सारा चीज़ें क्रिएट हो जाएगा। और ये आपका तीन बेडरूम और यहाँ पर ये आपका बड़ा सा गैलरी है, आप इसमें लिविंग हॉल वगैरह भी क्रिएट कर सकते हैं। किचन फ्रंट एलिवेशन की बात करें तो आपको मोस्ट अट्रैक्टिव देखने को मिलता है। साइड में हर एक जहाँ पर भी बेडरूम है, जैसे यहाँ पर एक बेडरूम है तो साइड से भी एक विंडो दिया है, जिससे प्रॉपर वेंटिलेशन होता है। मैं जूम करके और दिखाता हूँ जिससे आपको इसका रियलिस्टिक व्यू देखने को मिल जाए। फ्रंट का जो आपका बेडरूम है उसे कर्व्ड शेप मैंने दे रखा है। तो ये तो ग्राउंड फ्लोर का डिस्कशन हो गया। चारों तरफ पाँच फीट का तीनों तरफ आपकी जगह छूटी है, इसका आपको विशेष ध्यान रखना है। अब हम बात करते हैं फर्स्ट फ्लोर की। तो ये इसका फर्स्ट फ्लोर है। फर्स्ट फ्लोर पर भी सिमिलर बिल्कुल प्लान है, सिर्फ बस आपका ये जो छज्जा है आगे ये निकल आया है, इसी में मैंने रेलिंग ग्रिल बना दिया है आपका। ये देखिए आयरन का या आप स्टील का इसका भी लगवाना चाहें, और ये पिलर आपके पूरे कंप्लीट हो जाते हैं। तो ये पूरा ओवरऑल मकान बनकर यहाँ पर वही जो नीचे था, लेफ्ट हैंड में दो बेडरूम, राइट हैंड में दो बेडरूम, किचन, लेट एंड बाथ सारा डिज़ाइन देखने को मिल जाता है। और ये मैं इसे और जूम करके दिखाता हूँ, इससे आपको इसका रियलिस्टिक व्यू, टेक्सचर वगैरह का एक बेहतरीन सा आइडिया हो जाए। विंडो की बात करें तो ऊपर मैंने राउंड शेप दे दिया है जिससे आपका लुक और अच्छा लगने लगे। और ओवरऑल अगर ला, बिल्कुल लास्ट वाले फ्लोर की बात करें तो चारों तरफ साढ़े तीन फीट का बाउंड्री और आगे ग्रिल जो कि कर्व्ड शेप और रेक्टेंगुलर शेप सबको मैंने कंबाइंड करके क्रिएट किया है। आप देख पा रहे होंगे प्रॉपर तरीके से ग्रिल, और ये आयरन का ग्रिल यहाँ पर जो मैंने इस्तेमाल किया है ब्लैक कलर में, तो आप ये भी इस्तेमाल कर सकते हैं या किसी और डिज़ाइन अगर आपको पसंद है तो वो भी कर सकते हैं, आप पे डिपेंड करता है। तो ओवरऑल 50 क्रॉस 50 मतलब कि 2500 स्क्वायर फीट में ये मकान क्रिएट है, लेकिन इसमें कंस्ट्रक्शन एरिया जो है वो आपका 40 बाई 30 मतलब 1200 स्क्वायर फीट में है। और बात बाकी आपका पार्किंग का, वेंटिलेशन के लिए चारों तरफ छूटा हुआ है। तो ये मॉडल कैसा लगा ज़रूर बताएं, वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। कोई भी डाउट है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, और चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर करें। और आपके एक लाइक से हमें मोटिवेशन मिलता है, जिससे आप वीडियो को लगातार लाइक किया करें, जिससे हमें लगातार मोटिवेशन मिलता रहे और आप लोगों के लिए ऐसे न्यू न्यू मॉडल क्रिएट करते रहें। इसकी कॉस्ट की बात करें तो आप इसका कॉस्ट फाइंड आउट कर सकते हैं। प्ले स्टोर पर जाइएगा, एक एप्लीकेशन है स्मॉल हाउस प्लान नाम से, उसे डाउनलोड कर लीजिए। उसमें कंस्ट्रक्शन का कॉस्ट बताता है, मटेरियल बताता है कितना लगने वाला है। ओवरऑल वो आपका जो एप्लीकेशन है वो फाइंड आउट कर देगा। लिंक भी डिस्क्रिप्शन में, आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। Thanks for watching.